नमस्कार राजा भैया, राम राम, नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और शहीद भीमा नायक जी की जन्मस्थली पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत और आप सभी को बहुत बहुत जय जोहार। आप सभी विद्यार्थीगण ध्यान दें कि आप सभी लोगों के लिए एक बेहतरीन लेक्चर आप लोगों का चल रहा है और वो है, इसे क्लोज कर दो, वो कौन सा है आप सब जानते हैं कि मध्य प्रदेश यात्रा सीरीज में आप लोगों को मैं जिला दर्शन करा रहा हूं। एक जगह बैठकर मध्य प्रदेश के सभी जिलों को घूमना और जिस जिले के हम नहीं है, जिस संभाग के हम नहीं है, जो हमारी भाषा नहीं, जो हमारा क्षेत्र नहीं, जो हमारी संस्कृति में नहीं या जो हमारे विधि विधान में नहीं है, उन्हें हम घर बैठकर जाने, ये बड़ी बात है। आप जिस भी जिले से हैं, आप जहां के भी हैं, आप सभी विद्यार्थियों को मैं दूसरी जगह के बारे में चर्चा करता हूं। बुंदेलखंड का बैठा आदमी अगर निमाड़ के बारे में सोचे और वो सोचे कि भैया बड़वानी में ऐसा क्या विशेष है, हमारे भिंड से तो बड़वानी काफी दूर है, हमारे रीवा से तो बड़वानी काफी दूर है, सागर से तो बड़वानी काफी दूर है। कोई पड़ोसी जिला वाला भी सोच सकता है भैया कि भैया इतना ऐसा क्या है खंडवा से बड़वानी, तो क्या है खास, सभी लोगों को बताता हूं। नमस्कार, जय श्री महाकाल, ठीक है ना। देखिएगा राजा भैया, एक एक करके सारी चीज को बताता हूं। तो निमाड़ का पेरिस बड़वानी आप लोगों को बता रहा हूं, पीछे भी देखेंगे आप बावन गजा यहाँ पर बना हुआ है और बावन गजा को भी मैं पढ़ाऊंगा। एक लेक्चर में कंप्लीट मैं नहीं करा पाऊंगा, ठीक है ना। कारण यह है कि मैं करना भी नहीं चाहता हूं एक लेक्चर में, ठीक है ना, ठीक है ना। यात्रा सीरीज शुरू हुई है तब से बड़वानी जिले का इंतजार कर रहा था। राहुल भाई जी, राहुल ठाकरे जी आ जाइएगा भाई, ठीक है ना। धावाबाड़ी वाले आ गए मेरे भाई, सभी का बहुत बहुत स्वागत है धावाबाड़ी वाले भैया का, ठीक है ना। अब देखते जाइएगा, बड़वानी जिले को बड़े तरीके से समझो, बहुत प्यारा जिला है भाई, बहुत ही प्यारा जिला है, एकदम मजेदार जिला है, देखने लायक जिला है, ठीक है ना। दर्शनीय स्थल भी बहुत मिलेंगे, पर्यटन स्थल भी बहुत मिलेंगे। ये बड़वानी जिला, कौन सा जिला भैया? बड़वानी जिला। एकदम धार और नर्मदा नदी धार जिले और बड़वानी जिले के बीच में बाउंड्री बनाती है और निश्चित तौर पर आपको इसे दो लेक्चर में, दो क्लासेस में पढ़ना चाहिए, दो क्लासेस में से पढ़ना चाहिए बड़वानी जिला, ठीक है ना। बड़वानी जिला यहाँ पर हो गया। अब बड़वानी जिले की बात कर रहा हूं तो बड़वानी जिले के संदर्भ में आपको याद रखना होगा, मध्य प्रदेश यात्रा सीरीज गठन में आप सभी लोगों को यहाँ पर जिला होगा कौन सा? बड़वानी। राजा भैया कौन सा जिला पढ़ रहे हैं आप? बड़वानी, ठीक है ना। अब बड़वानी में क्या कुछ खास है, बड़वानी की क्या विशेषता है, बड़वानी के बारे में सब कुछ हम चर्चा करते हैं भैया। एजुकेशन लिटरेसी रेट क्या होगी सब कुछ बताएंगे, ठीक है ना। सबसे पहली बात मैं चर्चा करूंगा भैया गठन, कि बड़वानी जिले का गठन कब हुआ, ठीक है ना। बड़वानी जिले का गठन कब हुआ, देखिएगा मेरे भाई, मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में जब जिलों की संख्या 45 थी, जब जिलों की संख्या 45 थी, तब अचानक 10 जिले बना दिए गए।
Twenty fifth of May nineteen ninety eight, पच्चीस मई उन्नीस सौ अंठानवे की बात कर रहा हूं मैं, पच्चीस मई उन्नीस सौ अंठानवे की बात कर रहा हूं, पच्चीस मई उन्नीस सौ अंठानवे की बात कर रहा हूं। Twenty fifth of May nineteen ninety eight, पच्चीस मई उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में क्या हुआ, मध्य प्रदेश में पश्चिमी निमाड़ के रूप में प्रसिद्ध खरगोन जिले का बंटवारा कर दिया गया। पश्चिमी निमाड़ का भी पश्चिमी हिस्सा अलग कर दिया गया और खरगोन जिले से नया जिला बना दिया गया बड़वानी, जिसको उस क्षेत्र को पहले खरगोन के इस पश्चिमी क्षेत्र को बड़नगर के नाम से जाना जाता था, बड़नगर के नाम से जाना जाता था बड़वानी, ठीक है ना। तो 25 मई उन्नीस सौ अंठानवे को इसका गठन किया गया, याद रखिएगा बी आर दुबे समिति के द्वारा। किसके द्वारा? B R Dubey, B R Dubey समिति की अनुशंसा पर, बी आर दुबे समिति, बी आर दुबे समिति की अनुशंसा पर, बी आर दुबे समिति की अध्यक्षता में भी लिख सकता हूं, बी आर दुबे समिति की अध्यक्षता में, याद रखिएगा अध्यक्षता में। तो याद रखिएगा बी आर दुबे कौन थे? बी आर दुबे अध्यक्ष थे, उनकी अध्यक्षता में बनी समिति बी आर दुबे समिति ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मई 1998 को 10 नए जिले बनाती है और 10 जिले में एक जिले का नाम है बड़वानी। बड़वानी जिला किससे पृथक किया गया? तो याद रखिएगा गठन करते समय आपको याद रखना होगा खरगोन जिले से, खरगोन जिले से पृथक किया गया। तो याद रखिएगा कौन से जिले से पृथक किया गया? खरगोन से पृथक किया गया, खरगोन से पृथक किया गया। खरगोन का पश्चिमी भाग, खरगोन का पश्चिमी भाग, खरगोन का पश्चिमी भाग, याद रखिएगा कौन सा भाग अलग किया गया? तो खरगोन का पश्चिमी भाग पृथक किया गया, खरगोन का पश्चिमी भाग पृथक किया गया, पश्चिमी भाग पृथक किया गया। तो अरुगाइचे दादा ना ना बहुत बड़ा जिला था खरगोन, और खरगोन का पश्चिमी भाग अलग कर दिया गया। इधर आप देखेंगे, ठीक है ना, खरगोन का पश्चिमी भाग अलग कर दिया गया और जिला कौन सा बना दिया गया? बड़वानी। शिमला के रूप में निवाली को कहा जाता है, बिल्कुल निवाली की भी हम चर्चा करेंगे, ठीक है ना। मनावर तहसील वाले भी आ गए हैं भैया, निवाली तहसील वाले भी आ गए आ गए हैं, बड़वानी जिले का रास्ता देखने वाले लोग भी आ गए हैं, राहुल भाई ठाकरे, चलो भाई सबका स्वागत है, बहुत अच्छी बात है। तो गठन कब किया गया? तो बड़वानी जिले का गठन किया गया पच्चीस मई उन्नीस सौ अंठानवे को। यह तारीख बी आर दुबे समिति की अध्यक्षता में यह बना जिला। इससे खरगोन का पश्चिमी भाग पृथक किया गया, अर्थात मैं कह सकता हूं, याद रखिएगा, इसका मतलब यह हुआ कि खरगोन मतलब होता है पश्चिमी निमाड़, खरगोन मतलब क्या होता है? पश्चिमी निमाड़, खरगोन मतलब क्या होता है? पश्चिमी निमाड़। अब शुरू हो चुका है मेरा राजा, अब शुरू हो चुका है निमाड़, अब अब शुरू हुआ है निमाड़, बड़वानी निमाड़, खरगोन निमाड़, खंडवा निमाड़, बुरहानपुर निमाड़, ये असल निमाड़ है जिसमें खरगोन और खंडवा तो पक्का निमाड़ है, ठीक है ना। याद रखिएगा मैं कह सकता हूं पश्चिमी निमाड़ का, पश्चिमी निमाड़ का पश्चिमी भाग, पश्चिमी निमाड़ का, पश्चिमी निमाड़ का पश्चिमी भाग, पश्चिमी निमाड़ का पश्चिमी भाग, पश्चिमी निमाड़ का पश्चिमी भाग, याद रखिएगा पश्चिमी निमाड़ का पश्चिमी भाग जो है वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है बड़वानी। पश्चिमी निमाड़ का पश्चिमी भाग क्या कहलाता है मेरा राजा भाई? बड़वानी। क्या कहलाता है राजा भैया? बड़वानी, ठीक है ना।
आपसे पूछा जाएगा बड़वानी को, बड़वानी का प्राचीन नाम क्या है, बड़वानी का प्राचीन नाम क्या है, तो आप लोगों से पूछेगा भैया बड़वानी का प्राचीन नाम क्या है, तो इससे पहले बड़नगर के नाम से भी जाना जाता था। किस नाम से भी जाना जाता था? बड़नगर के नाम से भी जाना जाता था, ठीक है ना। इसे अन्य नाम किस नाम से जाना जाता है, तो याद रखिएगा इसे एक अन्य किस नाम से जाना जाता है, तो अन्य नाम से जाना जाता है निमाड़ का पेरिस। क्या कहा जाता है? निमाड़ का पेरिस। तो बड़वानी जिले को कहा जाता है निमाड़ का पेरिस, निमाड़ का पेरिस कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे? निमाड़ का पेरिस कहा जाता है बड़वानी को। सब चीजों को आराम से समझिएगा। अब भैया उसका छोटा भाई कहते हैं, छोटी बहन कहते हैं, ये तो विषय खैर परीक्षा में पूछे जाने योग्य नहीं है, इस कारण से मैं उस पर चर्चा नहीं करूंगा। लिखा आप लोगों ने? जी हाँ बिल्कुल ठीक है राजा भैया, ठीक है ना। देखिएगा जनसंख्या कितनी है, जनसंख्या 2011 के अनुसार, तो देखिएगा जनसंख्या बता देता हूं जनसंख्या कितनी है, तो याद रखिएगा तेरह लाख पिचासी हजार। कितनी जनसंख्या है यहाँ की कि तेरह लाख पिचासी हजार, ठीक है ना, तेरह लाख पिचासी हजार, तेरह लाख पिचासी हजार आठ सौ इक्यासी, तेरह लाख पिचासी हजार आठ सौ इक्यासी, याद रखिएगा 2011 के अनुसार, 2011 के अनुसार बड़वानी जिले की जनसंख्या कितनी है, तो तेरह लाख पिचासी हजार आठ सौ इक्यासी बड़वानी जिले की जनसंख्या है। ये है तेरह लाख पिचासी हजार आठ सौ इक्यासी, ये 50 जिलों में से नापी गई। किसमें में से निकाली गई है? 50 जिलों में से निकाली गई है, ठीक है ना, याद रखिएगा। अब आकर यहाँ का जनसंख्या घनत्व पूछ ले, यहाँ का जनसंख्या घनत्व पूछ ले बड़वानी का, तो याद रखिएगा बड़वानी का जनसंख्या घनत्व कितना होगा, तो बड़वानी का जनसंख्या घनत्व होगा भैया राजा 255 व्यक्ति, 255 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, 255 व्यक्ति, 255 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, प्रति प्रति वर्ग किलोमीटर, 255 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, याद रखिएगा 255 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, ये क्या होगा, तो जनसंख्या का घनत्व होगा। एक बार एक काम करता हूं, आगे बढ़ जाता हूं। अब बताओ बड़वानी जिला कब गठन हुआ? 25 मई उन्नीस सौ अंठानवे। सब याद करके बोलते जाइएगा घर से, ठीक है, ठीक है ना। सर ठीकरी तहसील से भी छे देखनिया, हाँ मनीष मुजाल दे, ठीकरी तहसील वाला छे कि वारलू छे कि और मजा में, हाँ ठीकरी तहसील से भी छे नाना, ना बड़वानी तहसील से छे, ना अंजड़ से छे, ना पानसेमल से थे, निमाड़ी छे, ना पाटी तहसील भाई और सेंधवा की, ठीक है ना, ये सब तहसील हाँ पढ़ाने को नाना एक एक, तुम चिंता मत करो भैया। यहां तक लेकर आप लोगों ने, ठीक है ना। तो बताइएगा बड़वानी जिला, बड़वानी जिला 25 मई उन्नीस सौ अंठानवे बी आर दुबे समिति की अनुशंसा पर 25 मई उन्नीस सौ अंठानवे, एकदम ब्लर सा क्यों दिख रहा है, भूरा सा, ऐसे थोड़ा ठीक करो। 25 मई उन्नीस सौ अंठानवे को बड़वानी मध्य प्रदेश का जिला बना, खरगोन से अलग किया गया। बड़वानी जिले की मैं बात करूं तो बड़वानी पश्चिमी निमाड़ का भी पश्चिमी भाग है, खरगोन से अलग किया गया। बड़वानी निमाड़ के अंतर्गत आता है, किसके अंतर्गत आता है? निमाड़ के अंतर्गत।
इसका प्राचीन नाम क्या है? तो याद रखिएगा इसका प्राचीन नाम है बड़नगर। इसे सिद्ध क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर लिखा कि नहीं लिखा मैंने? बड़नगर, याद रखिएगा, मैं लिख देता हूं, इसे सिद्ध क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता था, बड़नगर के नाम से जाना जाता था, इसे सिद्ध क्षेत्र के नाम से जाना जाता था। इसे निमाड़ का पेरिस भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है मेरे भाई? निमाड़ का पेरिस भी कहा जाता है। तेरह लाख पिचासी हजार आठ सौ इक्यासी जनसंख्या है। सर हमें याद रखना है क्या तेरह लाख? नहीं, मैंने नहीं कहा कि याद रखो, मैं तो आपसे ये कह रहा हूं कि इतना याद रखो कि कम से कम ये जिला जो है वो जनसंख्या में कैसा है, जनसंख्या की दृष्टि से कैसा है, जनसंख्या घनत्व, यहाँ की जनसंख्या का इस क्षेत्रफल पर भार जनसंख्या घनत्व निकालता है दो सौ पचपन व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर निकल के आता है। सबसे पहले आप लिंक शेयर करते चलो भैया साहब। डबरा से सचिन भाई पचौरी, स्वागत है भैया, ठीक है ना। पांच सेमल बोला ना मैंने भाई, पांच सेमल बोला, आपने सुना नहीं है, जल्दी से, ठीक है। चलिएगा भाई स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से, लिंक शेयर कर दो। बड़वानी जिला बहुत मेरा खुद का बड़े हार्दिक इच्छा है इस बड़वानी जिले को बड़े प्रेम से पढ़ाने की, ठीक है ना, प्रेम से पढ़ाने की, क्योंकि यहाँ प्रेम सिंह पटेल विधायक है, ठीक है ना। कौन विधायक है यहाँ से? प्रेम सिंह पटेल खुद विधायक है। लिखा भैया, चलिएगा आगे बढ़ते हैं। बड़वानी जिले के अंतर्गत, बड़वानी जिले के अंतर्गत आते हैं। ये देखिएगा बड़वानी जिला, कौन सा जिला होगा? बड़वानी, ठीक है ना। ये क्षेत्र है, सबसे नीचे की ओर आता है, महाराष्ट्र का, महाराष्ट्र का पड़ोसी जिला है, महाराष्ट्र का पड़ोसी जिला है, महाराष्ट्र का पड़ोसी जिला है, जिला है बड़वानी। जिला कौन सा होगा राजा भैया? बड़वानी, ठीक है ना। तो बड़वानी जिले में, बड़वानी जिले में आपसे पूछा जाएगा तो बताइएगा, बड़वानी जिले के अंतर्गत में आप लोगों से पूछा जाएगा कि बड़वानी का लिंगानुपात कितना है, लिंगानुपात कितना है, अर्थात इसका मतलब यह है कि सेक्स रेशो कितना है। चूंकि भाई साहब आदिवासी जिला है, आदिवासी जिला है, इस कारण से लिंगानुपात में लोगों की नजर बहुत ज्यादा रहती है, ठीक है ना, याद रखिएगा। इसका लिंगानुपात कितना है? नौ सौ बहत्तर, नाइन सेवेंटी टू, नौ सौ बहत्तर व्यक्ति, नौ सौ बहत्तर व्यक्ति प्रति हजार पुरुष, नौ सौ बहत्तर व्यक्ति प्रति हजार पुरुष, याद रखिएगा। दो हज़ार ग्यारह के अनुसार, दो हज़ार ग्यारह के अनुसार याद रखिएगा, दो हज़ार ग्यारह के अनुसार, दो हज़ार ग्यारह के अनुसार सातवां जिला, दो हज़ार ग्यारह के अनुसार सातवां जिला, तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश का सातवें नंबर का जिला है। दो हज़ार ग्यारह के अनुसार मध्य प्रदेश का सातवें नंबर का जिला है, नौ सौ बहत्तर, ठीक है ना। यहाँ की लिंगानुपात है, यहाँ नौ सौ बहत्तर, यहाँ का लिंगानुपात नौ सौ, नौ सौ बयासी है ना, इधर देखिएगा नौ सौ नाइन एटी टू, ठीक है ना, क्योंकि नौ सौ नब्बे झाबुआ का है, नाइन एटी टू, नौ सौ बयासी लिंगानुपात है। आपसे पूछा जाएगा शिशु लिंगानुपात, शिशु लिंगानुपात, चाइल्ड सेक्स रेशो, शिशु लिंगानुपात का मतलब यह होता है मेरे भाई कि इसमें आयु सीमा है, एज लिमिट है, याद रखिएगा। जिनकी आयु, जिनकी आयु जन्म से लेकर छह वर्ष तक की होगी, जीरो से लेकर छह साल तक की होगी, वो शिशु लिंगानुपात के अंतर्गत आते हैं। और ऐसे बच्चों की संख्या में नौ सौ अड़तालीस बच्चियां हैं एक हजार बच्चों की तुलना में। यदि छह साल तक के बच्चे या उससे कम के एक हजार लड़के हैं तो एक हजार लड़कों में, एक हजार लड़कों में याद रखिएगा 948 छोटी छोटी बच्चियां हैं। ये यहाँ का सेक्स रेशो है, यहाँ का लिंगानुपात है, ठीक है ना, आपको याद रखना होगा। यहाँ तक क्लियर हो आप लोगों को? अगर आप लोगों से पूछा जाए भैया कि कुल साक्षरता दर, कुल साक्षरता दर कितनी होगी, कुल साक्षरता दर कितनी होगी, कुल साक्षरता दर कितनी होगी, लिटरेसी रेट कितनी होगी, तो याद रखिएगा कुल साक्षरता दर, तो याद रखिएगा 49% कितना है, 49%। आपको बता दूं मध्य प्रदेश में सबसे कम पढ़े लिखे जिलों में तीसरे नंबर पर आता है, याद रखिएगा, याद रखिएगा। न्यूनतम साक्षरता में मैं आपको लिखा दूं, न्यूनतम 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 साक्षरता में, न्यूनतम साक्षरता दर में, न्यूनतम साक्षरता दर में, न्यूनतम साक्षरता दर में तीसरा जिला कौन से नंबर का जिला है? न्यूनतम साक्षरता दर में तीसरा जिला। मध्य प्रदेश के सबसे कम पढ़े लिखे जिलों में तीसरा जिला कौन सा है? बड़वानी। चलिएगा तो पहला जिला बता दूं तो पहला जिला होगा आपका अलीराजपुर। पहला जिला कौन सा होगा मेरे राजा भाई? अलीराजपुर। दूसरा जिला देखिएगा, दूसरा जिला कौन सा होगा? झाबुआ। तो सबसे कम पढ़े लिखे जिलों में दूसरा जिला कौन सा होगा? झाबुआ। और तीसरा सबसे कम पढ़ा लिखा जिला होगा तो वो होगा आपका बड़वानी। तो मध्य प्रदेश के तीन सबसे कम पढ़े लिखे जिले कौन कौन से होंगे? अलीराजपुर, झाबुआ और बड़वानी। बड़वानी का लिटरेसी रेट कितना है? 49%। मैंने आपको इधर उधर परसेंटेज से बैठा दिया, डायरेक्ट लिखिएगा 49%, ठीक है ना, याद रखिएगा। 55% पुरुष साक्षरता दर है, पुरुष साक्षरता दर है। महिला साक्षरता दर में भी तीसरे नंबर पर है। सर बड़वानी आओ जो फिर कहीं के दिन, हाँ भैया बड़वानी आएंगे, ठीक है ना। पुरुष साक्षरता दर, पुरुष साक्षरता दर, पुरुष साक्षरता दर, पुरुष साक्षरता दर कितनी होगी भैया राजा? पुरुष साक्षरता दर 55.79%, 55.79%, 55.79%। ये ये बड़वानी जिले की पुरुष साक्षरता दर है, ठीक है ना, पुरुष साक्षरता दर है, ठीक है ना। और यहां पर देखिएगा महिला साक्षरता दर, महिला साक्षरता दर, और महिला साक्षरता की अगर मैं बात करूं तो महिला साक्षरता दर में यह फिर कम हो गया है। महिला साक्षरता दर में कितना मिलेगा? 42.39%, 42.39%। और देखिएगा 42.39% की अगर मैं बात करूं, 42.39% की अगर मैं बात करूं तो 42.39% जो है वो महिला साक्षरता में न्यूनतम तीसरा है। तो याद रखिएगा, फिर से मैं लिख दूंगा न्यूनतम तीसरा जिला, न्यूनतम न्यूनतम तीसरा जिला। तो मध्य प्रदेश में सबसे सबसे कम महिलाओं की साक्षरता में तीसरा जिला बड़वानी, मध्य प्रदेश की सबसे कम ओवरऑल लिटरेसी में मध्य प्रदेश का तीसरा जिला बड़वानी, क्योंकि इन सब में पहला जिला कौन सा? अलीराजपुर। अलीराजपुर सबसे कम पढ़ा लिखा जिला ओवरऑल, सबसे कम साक्षरता पुरुष में ओवरऑल, महिलाओं में सबसे कम साक्षरता अलीराजपुर की। अलीराजपुर झाबुआ बड़वानी, अलीराजपुर झाबुआ बड़वानी, अलीराजपुर झाबुआ बड़वानी। क्लियर होगा भैया?
अरु काई बदनाम करी दियो पढ़ाई में दस रुपया की पोटली का चक्कर में। हाओ हम कई करूँ साबन, हाँ हम का अधिकारी तो छे नहीं भाई साहब, मखा कई लेना तो नो, ठीक है ना। हम तो बस अतरोज कह रहा कि 2011 में यह स्थिति आज भाई साहब, यह स्थिति आज 2011 में, ठीक है ना। अब हम कहीं है नहीं पोल खोलने के बैठे गोश नहीं तो हम पूरी पोल ही खोल नाखूंगा। मखा मालूम छे कौन कतरा पढ़े लिखा छे। हाँ हाँ, तो तुम मखा नहीं ऐसा डोलियाना का दिखाई दिखाई का मत डराओ मखा, हम मरोड़ी नाखूंगा भाई साहब। चलो जल्दी से, हो गया भैया, साक्षरता दर हो गया, लिंगानुपात हो गया, सब कुछ लिखा आप लोगों ने, ठीक है ना। चलिएगा कुल क्षेत्रफल देखिएगा भैया, कुल क्षेत्रफल, कुल क्षेत्रफल, कुल क्षेत्रफल बड़वानी जिले का कुल क्षेत्रफल देखिएगा, कुल क्षेत्रफल कितना है तो देखिएगा कुल क्षेत्रफल है 5427 वर्ग किलोमीटर, 5427 वर्ग किलोमीटर। ये मध्य प्रदेश का जिला है और याद रखिएगा पूरे मध्य प्रदेश में 30वें नंबर का स्थान आता है, 2011 के अनुसार 30वें नंबर का स्थान आता है। याद रखिएगा 30 नंबर का स्थान 50 में से आता है, अर्थात उस समय 2011 में ना तो निवाड़ी जिला था, ना तो निवाड़ी जिला था, ना ही आगरमालवा जिला था, अब तो 53 हो गए, ठीक है ना, ठीक है ना। ओके मेरे भाई और मेरे भाई, मेरे भाई, मेरे भाई, प्रमुख नदियां अगर आपसे पूछी जाए कि भैया मध्य प्रदेश के बड़वानी में प्रमुख नदियां कौन सी है, तो सबसे पहले तो भैया जयकारा लगाइएगा मैया नर्मदा का, तो बोलो नर्मदा मैया की जय, ठीक है ना। तो नर्मदा मैया भैया सबसे प्रमुख नदियों में मां नर्मदा जी को याद रखिएगा, नर्मदा मैया सबसे प्रमुख नदी है। बड़वानी जिले की बाउंड्री बाउंड्री पर बहते हुए धार और बड़वानी की बाउंड्री पर रहती है, ठीक है ना। बड़ा मजेदार सीन नजर आता है, बड़ा गजब का दृश्य नजर आता है। क्लियर है राजा भैया? अब आपसे पूछा जाएगा तहसीलें, तो याद रखिएगा कुल तहसीलें, कुल तहसीलें आपसे पूछी जाएगी कि कुल तहसीलें कितनी है, ठीक है ना। तो कुल तहसीलें कितनी है, तो याद रखिएगा कुल तहसीलें मेरा राजा भाई 9। कितनी तहसील है बड़वानी जिले के अंतर्गत? कुल तहसील कितनी मिलेगी मेरे राजा भाई? तो कुल तहसील मिलेगी 9। कितनी तहसील मिलेगी राजा भैया? 9, ठीक है ना। देखिएगा अभी मैं आपको पूरी 9 की 9 तहसील बता देता हूं, ठीक है। देखिएगा सबसे पहले तो देखिएगा बड़वानी, एक है बड़वानी, एक है बड़वानी, एक है राजपुर, एक है बड़वानी, एक बड़वानी तहसील है। मैं 9 तहसील गिना देता हूं, नंबर लिख कर देता हूं। बड़वानी, फिर एक तहसील है राजपुर, राजपुर, ठीक है ना। फिर एक तहसील है पानसेमल, पानसेमल, कौन सी तहसील है? पानसेमल। पानसेमल छे कि ना ना?
हाँ गलत तो नहीं कह रहा, पानसेमल, ठीक है ना। फिर देखेंगे एक है सेंधवा, एक है सेंधवा। जो मैंने ऊपर चार तहसील लिखे ना, ये चारों की चार विधानसभा है। बाकी इसके अंतर्गत देखिएगा पानसेमल हो गई, सेंधवा हो गया, फिर आ जाता है अंजड़, फिर कौन सी तहसील आ जाती है अंजड़, फिर कौन सी तहसील आ जाती है ठीकरी, कौन सी तहसील आ जाती है ठीकरी तहसील, फिर कौन सी तहसील आ जाती है अंजड़ तहसील, ठीक है ना। फिर देखिएगा फिर आ जाती है पाटी तहसील, कौन सी तहसील है पाटी तहसील, फिर कौन सी आ जाती है निवाली तहसील, कौन सी आ जाती है निवाली तहसील, ठीक है ना, निवाली। अब आप में से कई सारे लोग जो गलती करेंगे वो कौन सी करेंगे कि भैया वो निवाड़ी तो नहीं है, निवाड़ी तो नहीं है, नवी है वारला, ठीक है ना, नवी है वारला तहसील। तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश के बड़वानी जिले में नौ तहसील है। ठीकरी, अंजड़, बड़वानी, राजपुर, ठीकरी, अंजर, ठीकरी, अंजड़, बड़वानी, राजपुर, सेंधवा, पानसेमल, निवाली, निवाली, पाटी और वारला, ठीक है ना। इस ये सारी की सारी तहसील कौन से जिले की है? ये बड़वानी जिले की है। अब इस पेज पर जो कुछ भी लिखा वो सब आपको बताता हूं, इस पेज पर जो कुछ भी लिखा है वो सब आप लोगों को बताता हूं, याद रखिएगा। एक बार अपनी नजर से देख लो किसकी कितनी बुद्धि तेज है, किसकी कितनी बुद्धि तेज है मेरा राजा भाई। चलेगा जल्दी से आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। हमने इस साइड पर लिखा था कि बड़वानी जिले का लिंगानुपात कितना है, नाइन एटी टू, नौ सौ बयासी, या भारत मध्य प्रदेश में सर्वोच्च सातवां स्थान रखता है। हमने कहा था 948 यहां का शिशु लिंगानुपात है, 948 शिशु लिंगानुपात है। कुल साक्षरता 49% है, जो मध्य प्रदेश में तीसरे नंबर पर है। पुरुष साक्षरता में 55.70% है, यह महिला साक्षरता में 49.39, 42.39% है। यह महिला साक्षरता में न्यूनतम तीसरा जिला है। बड़वानी जिले के अंतर्गत आने वाला जो है नदी प्रमुख नदी है, बड़वानी जिले की प्रमुख नदी नर्मदा नदी है। बड़वानी जिले में तहसीलों की संख्या कितनी है? तहसीलों की संख्या 9 है। बड़वानी स्वयं तहसील है, राजपुर तहसील है, सेंधवा तहसील है, पानसेमल तहसील है, अंजड़ तहसील है, और यहाँ पर ठीकरी तहसील है, पाटी तहसील है, और वारला तहसील है, और यहाँ पर निवाली तहसील है। मध्य प्रदेश के बड़वानी जिले की 9 तहसील है। सारी की सारी चीज लिखी, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। क्षेत्रफल पूछा है उसने तो पांच हजार दो चार सौ सत्ताईस, सत्ताईस का इधर इधर आइएगा, उल्टा करेंगे तो कितना होगा बताओ, सत्ताईस दूना चौपन, चौपन का आधा करो सत्ताईस, ये स्क्वायर किलोमीटर, और तीसवां नंबर का स्थान पचास जिलों में से इसका आता है, ठीक है ना। हमारा निमाड़ का पोरिया पोरी ना करने पर बदनाम कर रहा तुम। अरे हूं तो बढ़ाने को काम कर रहा हूं, तो चाहे रोज की जो अगली जनगणना होए उमा अच्छो नंबर आई जाए, परसेंटेज बढ़ी जाए। हूं तो चाहूं कि बड़वानी पढ़िया लिखा जिला की गिनती में आई जाए। हूं और काई करी रोज नाना, हूं कई पागल छे, मखा कई पागल कुतरा ना काटियो कई हैं, हम तो पढ़ाने को काम करी रो दादा। चलो लिखो, हम तो कह रोज कि जितना भी अपना सब दादा दादी है उनके भी दिखाई दो तुम तो भैया सब।
बढ़ जाए मेरे राजा भाई आगे, साक्षरता सब चीज हो गई जी हाँ बिल्कुल। विधानसभा देखिएगा, यहाँ की विधानसभा कितनी है, तो बड़वानी जिले के अंतर्गत चार विधानसभा है। बड़वानी जिले के अंतर्गत चार विधानसभा है, ठीक है ना। बड़वानी जिले के अंतर्गत विधानसभा कितनी है, बड़वानी जिले के अंतर्गत विधानसभा है चार। बड़वानी जिले के अंतर्गत विधानसभा कितनी है, तो चार। तो बड़वानी हो गया। बड़वानी में आप देखेंगे विधानसभा, ठीक है ना, विधानसभा सीटें, विधानसभा, तो बड़वानी जिले की विधानसभा कितनी है, तो चार के चार नाम बता देता हूं और चारों के विधायकों के नाम बता देता हूं, ठीक है ना। विधानसभा कितनी होगी, चार। देखिएगा विधानसभा चार में, विधानसभा चार में एक मिलेगी बड़वानी विधानसभा। कौन सी मिलेगी, बड़वानी विधानसभा। बड़वानी विधानसभा, यहां पर कौन मिलेगा, बड़वानी विधानसभा। बड़वानी विधानसभा, बड़वानी विधानसभा से विधायक जो है वो कौन है, तो याद रखिएगा प्रेम सिंह पटेल। प्रेम सिंह पटेल, प्रेम सिंह पटेल बड़वानी विधानसभा से है। प्रेम सिंह पटेल ये बीजेपी से विधायक है। और याद रखिएगा वर्तमान में जब मैं पढ़ा रहा हूं इनका सबका कार्यकाल याद रखिएगा, ये सबके सब पंद्रहवीं विधानसभा के, सबके सब कौन सी विधानसभा के है, पंद्रहवीं विधानसभा। मतलब मैं आपको स्पष्ट लिख दे रहा हूं कि इस कार्यकाल के बाद, इस टाइम पीरियड के बाद में मैं इनकी किसी भी प्रकार की जवाबदेही नहीं लेता हूं। जब आप बहुत समय बाद पढ़ रहे होंगे कभी, तो ये समय समाप्त हो तो समझ लीजिएगा विधायक की इनकी समाप्त, दोबारा जीत जाए तो वो दोबारा समझ लीजिएगा, पर ये समय तो इनका 2018-2023 के बीच का है। आपको मैं बता दूं कि याद रखिएगा कैबिनेट मंत्री है, कैबिनेट मंत्री भाई साहब, ये कैबिनेट मंत्री है वर्तमान में, तो कैबिनेट मंत्री है। कहां पर, मध्य प्रदेश की विधानसभा में कैबिनेट मंत्री विधानसभा में पशुपालन मंत्रालय, कौन सा मंत्रालय है, पशुपालन मंत्रालय। कौन सा मंत्रालय राजा भैया, पशुपालन मंत्रालय। तो प्रेम सिंह पटेल साहब, ठीक है ना, प्रेम सिंह पटेल साहब जो कि भील जनजाति क्षेत्र में भील जनजाति से है, इनके बेटे जो है, इनके सुपुत्र बलवंत सिंह पटेल, वो बड़वानी जिला पंचायत अध्यक्ष है। बड़वानी जिला पंचायत अध्यक्ष है बलवंत सिंह पटेल। उनके पिता श्री श्री प्रेम सिंह पटेल बीजेपी पार्टी से पंद्रहवीं विधानसभा दो हजार अठारह दो हजार तेईस में कैबिनेट मंत्री पशुपालन मंत्रालय के। यहां तक क्लियर हो आप लोगों को? अब देखिएगा अगली विधानसभा आती है, अगली विधानसभा आती है राजपुर। कौन सी आती है? राजपुर विधानसभा। राजपुर विधानसभा आती है। राजपुर विधानसभा से जो विधायक है, राजपुर विधानसभा से जो विधायक है वो याद रखिएगा कांग्रेस से है। राजपुर विधानसभा के विधायक जो है वो कांग्रेस से है और उनका नाम याद रखिएगा बाला बच्चन। क्या नाम है? बाला बच्चन। राजपुर विधानसभा के विधायक बाला बच्चन। आपको मैं बता दूं कि बाला बच्चन जो है कांग्रेस पार्टी से है और ये भी एसटी रिजर्व है, याद रखिएगा ये सीट भी एसटी रिजर्व है, एसटी एसटी रिजर्व है, ठीक है ना। ये सीट भी जो है बड़वानी, ये एसटी रिजर्व है आदिवासियों के लिए, ठीक है ना।
एसटी रिजर्व है। सैतालीस विधायक बनते हैं ना आदिवासी, तो उसमें से चार की विधानसभा बड़वानी जिला जिला जो है ना, समझो बड़वानी जिले में चार विधानसभा है और चारों की चारों एसटी के लिए रिजर्व है। और ये बाला बच्चन साहब जो है याद रखिएगा, पूर्व पूर्व गृह मंत्री, पूर्व गृह मंत्री याद रखिएगा, पूर्व गृह मंत्री मध्य प्रदेश के पूर्व गृह मंत्री थे। पूर्व गृह मंत्री कौन थे? बाला बच्चन, याद रखिएगा। पूर्व गृह मंत्री कब से कब तक रहे? 2018 दिसंबर से लेकर 2020 तक रहे, जब कांग्रेस की सरकार रही उस समय, उस समय तक रहे, ठीक है ना, याद रखिएगा। तो राजपुर विधानसभा से कांग्रेस प्रत्याशी, राजपुर विधानसभा से कांग्रेस प्रत्याशी है, क्या नाम है भैया, याद रखिएगा, ठीक है ना। अब देखिएगा सेंधवा विधायक आते हैं, सेंधवा विधायक आते हैं, तो सेंधवा विधायक की अगर मैं चर्चा करता हूं तो सेंधवा विधानसभा, सेंधवा विधानसभा, सेंधवा विधानसभा, और याद रखिएगा सेंधवा विधानसभा ये कांग्रेस से है। कौन सी पार्टी से? कांग्रेस की। सेंधवा विधानसभा कांग्रेस पार्टी से है और यहाँ के हैं ग्यारसी लाल रावत। क्या नाम है विधायक? ग्यारसी लाल रावत, ग्यारसी लाल रावत, ठीक है ना। लेकिन याद रखिएगा वही साहब, ग्यारसी लाल रावत जो है कांग्रेस विधान, कांग्रेस पार्टी से है। 2018 से 2018 से 2023 इनकी पंद्रहवीं विधानसभा जो है, पंद्रहवीं विधानसभा ये इनका कार्यकाल रहेगा। और इस क्षेत्र में जयस पार्टी के युवा नेता जो है खड़े हो रहे हैं। जयस पार्टी के युवा नेता जो है, ठीक है ना, अब वो इस जगह पर खास करके मैं बता देता हूं आप लोगों को कि मैं आपको यहीं से रुझान बता दूं कि दो विधानसभा सीटें, चार में से दो विधानसभा सीटें तो स्थायी रूप से ऐसी रहेगी। बड़वानी में प्रेम सिंह पटेल बीजेपी से है, तो यह बड़वानी विधानसभा सीट बीजेपी के हिस्से में फिर से जाएगी, ऐसा मेरा अनुमान है, ठीक है ना। अच्छा माहौल है, पुत्र जिला पंचायत सदस्य, जिला पंचायत अध्यक्ष है, पिताश्री कैबिनेट मंत्रालय में है और भील जनजाति, भील समुदाय से और भील समुदाय का बड़ा इनको सपोर्ट है। राजपुर विधानसभा से कांग्रेस प्रत्याशी बाला बच्चन साहब, अगर पुनः अगर इनको टिकट मिलती है तो पुनः ये जीत का स्कोर बनाएंगे, ठीक है ना, ठीक है ना। अब देखिएगा, अब सेंधवा विधानसभा सीट खतरे में है। सेंधवा विधानसभा सीट से अब प्रत्याशी जयस पार्टी से खड़े होंगे, ये मुझे ऐसा लगता है जहां तक मैंने वहां का पता निकाला है, ठीक है ना। यहां तक क्लियर हुआ आप लोगों को? ये वाला क्षेत्र याद रखिएगा अनुसूचित जनजाति से ही भैया, ये अनुसूचित जनजाति से ही है, ठीक है ना, ठीक है। यहां पर देखेंगे अगला है, अगला है पानसेमल से, पानसेमल से, पानसेमल विधानसभा, ठीक है ना, पानसेमल, पानसेमल विधानसभा, कौन सी विधानसभा है? पानसेमल विधानसभा, पानसेमल विधानसभा, ये भी कांग्रेस की है, ये भी कांग्रेस की, किसकी भैया सीट? ये कांग्रेस की है, ठीक है ना। चंद्रभागा किराड़े, चंद्रभागा किराड़े, चंद्रभागा गंगादास किराड़े, चंद्रभागा किराड़े, चंद्रभागा किराड़े महिला प्रत्याशी है, चंद्रभागा किराड़े, याद रखिएगा। ये वही आपका कार्यकाल 2018 से 2023 के लिए, 2018 से 2023 के लिए याद रखिएगा। मध्य प्रदेश के बड़वानी जिले में पूरा आदिवासी क्षेत्र है, पूरा भील जनजाति का भरपूर जनसंख्या है, चार विधानसभा क्षेत्र है, नौ तहसील है, सात विकास खंड है। नौ तहसील, सात विकास खंड, चार विधानसभा, चार विधानसभा, बड़वानी विधानसभा, सेंधवा विधानसभा, पानसेमल विधानसभा, राजपुर विधानसभा, ये भी एसटी के लिए रिजर्व है, ये भी एसटी के लिए, ये भी एसटी के लिए रिजर्व है, और याद रखिएगा ये भी एसटी के लिए रिजर्व है, ठीक है ना। और ये चारों के चारों विधायक आदिवासी है, चारों के चारों विधायक क्या है, आदिवासी है। सर जी निवाली तहसील के गुमड़िया खुर्द आना तो इंस्टा पर मैसेज करूंगा, दाल बाटी बना के खिलाऊंगा। आ हा हा, पूरे देसी घी के साथ में मेरे भाई सावन, बस मुझे अभी पढ़ा लेने दो, अगर तुमने ऐसा बीच में दोबारा बोला मेरे तो लारी टपक जाएगी मेरे भाई, ठीक है ना। चलिएगा स्क्रीनशॉट ले लो भैया, चारों विधानसभा क्षेत्र का स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, चारों विधानसभा क्षेत्र का स्क्रीनशॉट ले लो मेरे भाई, ठीक है, ठीक है ना। चलिएगा अब देखिएगा बड़वानी जिले के संदर्भ में अब हम चर्चा करते हैं उसकी सीमा, उसकी जो बाउंड्री है और किस तरह से लगता है, याद रखिएगा। बड़वानी जिला, इधर देखिएगा, बड़वानी जिले को समझने के लिए मुझे ऐसा लगता है कि इसे और जूम कर दिया जाना चाहिए। बड़वानी जिले को समझने के लिए इसे क्या किया जाना चाहिए, और जूम कर दिया जाना चाहिए। क्लियर है, ठीक है ना। इधर देखो भैया बड़वानी जिला, ये बड़वानी जिला है और ये बड़वानी जिले की सीमा है। बड़वानी जिले में ऊपर नर्मदा नदी बह रही है, माता नर्मदा। अभी सबकी चर्चा करूंगा मैं, एक एक करके एक एक शहर को पकड़ेंगे हम। पहले बड़वानी को उठाएंगे, बड़वानी में कौन कौन सी प्रमुख चीजें, वो सारी की सारी चीजें पढ़ेंगे। लेकिन मैं आपको उससे फिर कहूंगा, एक लेक्चर में सारी चीज खत्म नहीं होगी, एक लेक्चर में सारी चीजें खत्म नहीं होगी, ठीक है ना। बड़वानी जिले के पड़ोसी जिले देखेंगे, बड़वानी के पड़ोसी जिले देखेंगे, खरगोन, बड़वानी का पड़ोसी जिला कौन सा है, खरगोन। तो बड़वानी का एक पड़ोसी जिला है, तो याद रखिएगा उस जिले का नाम क्या है, खरगोन जिला। बड़वानी का एक पड़ोसी जिला है, इसका नाम क्या है, खरगोन जिला। बड़वानी का एक पड़ोसी जिला है जिसका नाम है धार, तो बड़वानी का एक और पड़ोसी जिला है जिसका नाम क्या है, धार, ठीक है ना। बड़वानी का एक और पड़ोसी जिला है जो बहुत हल्का सा टच होता है, उसका नाम है अलीराजपुर। कौन सा होगा, अलीराजपुर। तो बड़वानी जिले का एक और पड़ोसी जिला है अलीराजपुर, ठीक है ना। तीन जिले हो गए। तो बड़वानी जिले के कौन कौन से जिले जो है वो कौन कौन से होंगे? एक खरगोन जिला, एक धार जिला और एक अलीराजपुर जिला, तीन इसके पड़ोसी जिले हैं। बाकी इसका बचा हुआ जितना भी क्षेत्र है, बचा हुआ जितना भी क्षेत्र है, ये सारा का सारा क्षेत्र मेरे राजा भाई महाराष्ट्र से लगता है। और इसका पड़ोसी राज्य कौन सा होगा? महाराष्ट्र। कौन सा होगा? महाराष्ट्र। तो बड़वानी जिला महाराष्ट्र से लगा हुआ है। महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश की बाउंड्री पर, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश की बाउंड्री पर सेंधवा तहसील के अंतर्गत आप देखेंगे दरबारला सेंधवा की तरफ, इधर यहां पर माता जी का मंदिर मिलेगा, जो कि दोनों राज्य की अर्थात बड़वानी मतलब कि मध्य प्रदेश और इधर महाराष्ट्र राज्य की बाउंड्री पर है, जहां पर बड़ा सा मेला आयोजित होता है, बीजासन माता का मंदिर है, ठीक है ना, ठीक है ना, बीजासन माता का मंदिर है। तो याद रखिएगा बीजासन माता का मंदिर है ये वाला क्षेत्र। कौन सा माता का मंदिर मिलेगा भैया? बीजासन माता का मंदिर मिलेगा। और सेंधवा बाउंड्री, सेंधवा फाटक परिवहन के दृष्टिकोण से, सेंधवा चौकी परिवहन के दृष्टिकोण से पूरे मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा परिवहन राजस्व देने वाली चौकी है। चूंकि यहां पर मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात राज्य तीनों की बाउंड्री के संबंध में यहां पर वाहनों की आवाजाही होती है, इस कारण से सेंधवा परिवहन चौकी सबसे ज्यादा राजस्व प्रदान करने वाली चौकी है, ठीक है ना, परिवहन राजस्व प्रदान करने वाली चौकी है। एक एक चीज को देख रहे हैं आप लोग, समझ रहे हैं भाई साहब आप सभी लोग, ठीक है ना। एक एक चीज और देखिएगा, एक चीज और देखिएगा, महाराष्ट्र का पड़ोसी जिला है, यहां पर देखिएगा बड़वानी शब्द, बड़वानी जो होगा ना, बड़वानी यहां पर आ गया, यहीं पर आता है, आप देखेंगे यहीं पर आता है, आप देखिएगा सेंधवा चौकी, कौन सी आती है? सेंधवा चौकी, कौन सी आती है? सेंधवा चौकी, ठीक है ना, सेंधवा चौकी, सेंधवा चौकी, सेंधवा चौकी, याद रखिएगा ये कौन सी चौकी है? सेंधवा चौकी, याद रखिएगा। प्रदेश सरकार को सर्वाधिक, प्रदेश सरकार को, प्रदेश सरकार को सर्वाधिक, प्रदेश सरकार को सर्वाधिक, प्रदेश सरकार को सर्वाधिक, प्रदेश सरकार को सर्वाधिक परिवहन राजस्व, परिवहन मतलब राजस्व तो कई प्रकार के होते हैं, परिवहन राजस्व प्रदान करता है, परिवहन राजस्व प्रदान करता है, सर्वाधिक परिवहन राजस्व प्रदान करता है, सर्वाधिक परिवहन राजस्व प्रदान करता है। कौन सी चौकी? तो याद रखिएगा सेंधवा चौकी मध्य प्रदेश सरकार को सबसे ज्यादा परिवहन राजस्व प्रदान करती है, ठीक है ना। कल आई जाओ बड़वानी, रविवार छे की? ओ रविवार छे काल, हाँ कह रहा कि वहां काम बहुत छे धंधा, ठीक है ना। घबराओ मत, सेंधवा का किला, भंवरगढ़ का किला, ये सब पढ़ाना है भाई। सेंधवा का किला, भंवरगढ़ का किला है, धाबा बावड़ी पढ़ाना है अभी तो आप लोगों को, और शहीद भीमा नायक जी के बारे में पढ़ाना। चिंता का ये बात कि भाई होले होले चलो रे राजा, होले होले चलो भैया। लिखा ठीक है, अब देखते रहिएगा बड़वानी जिला जो है उसकी स्थिति क्या कहती है, बड़वानी जिला क्या है उसकी स्थिति क्या कहती है। एक पेज में और समझाता हूं कि बड़वानी जिला जो है, बड़वानी जिला जो है आता कहां पर है, बड़वानी जिला जो है आता कहां पर है, बड़वानी जिले की स्थिति क्या कहती है, बड़वानी जिले की स्थिति क्या कहती है। देखिएगा राजा भैया, देखना मेरे राजा भाई, ये बड़वानी जिला है, ठीक है ना। अब जितना प्यारा आपको समझा सकता हूं वो सब सबका सब समझा देता हूं, ठीक है ना। इधर देखिएगा बड़वानी जिला, ये बड़वानी जिला है। बड़वानी जिले की स्थिति की अगर मैं बात करूं, यहां पर क्षेत्रीय स्थिति की बात करूं तो ये मध्य प्रदेश में अनूपपुर जिले से ही अगर मैं बात करूं, यहां पर ये वाला जो क्षेत्र आता है अनूपपुर जिले से ही अगर मैं बात करूं तो ये अनूपपुर जिला लगा हुआ है, डिंडोरी जिला लगा हुआ है, अनूपपुर जिला लगा हुआ है, डिंडोरी जिला लगा हुआ है, मंडला क्षेत्र है, मंडला वाला क्षेत्र है, ये ये वाला क्षेत्र है, ये होशंगाबाद, ये होशंगाबाद का ये वाला क्षेत्र है, देखिएगा थोड़ा सा ऊपर नीचे हो रहा है, होशंगाबाद का क्षेत्र है, हरदा का क्षेत्र है, और इसके बाउंड्री से यहां से आप देखेंगे ये देखिए, ठीक है ना। तो आपको मैं बता दूं मैं कि ये वाला जो भाग है, ये वाला जो भाग है, ये पूर्वी सतपुड़ा है। ये कौन सा भाग है? पूर्वी सतपुड़ा, पूर्वी सतपुड़ा। आप कहोगे सर इस पर समय जाया मत करो, मैं आपसे कहूंगा कि पढ़ो तो यही पढ़ो। मैं फिर कह रहा हूं, जाकर मैं पीएससी के एग्जाम के नाम और तारीख बता सकता हूं, जा जाके प्रश्न देख लेना। 2017 के पीएससी के दोनों पेपर देख लेना जाकर, 25 जुलाई 2021 का पेपर जाकर देख लेना पीएससी का, उसमें पूछा गया। अभी हाल ही में 21 मई 2023, कितना दिन हुआ, 23 मई जी रहे हैं ना आप, इसका पिछला पेपर जाकर देख लेना, अखरानी की पहाड़ी पूछी है। यहां से आप नीचे निकल कर आओगे, यहां से आप नीचे निकल कर आओगे तो इधर वाला जो क्षेत्र है ये आपको बुरहानपुर के दर्रे पर मिलेगा। ये पूर्वी सतपुड़ा का ये होता है पूर्वी सतपुड़ा, ये होता है आपका मध्य सतपुड़ा, ये कौन सा होता है आपका मध्य सतपुड़ा, पूर्वी सतपुड़ा, मध्य सतपुड़ा, और ये वाला भाग कहलाता है, ये वाला भाग कहलाता है पश्चिमी सतपुड़ा। कौन सा कहलाता है? पश्चिमी सतपुड़ा। तो पूर्वी सतपुड़ा, मध्य सतपुड़ा और पश्चिमी सतपुड़ा, याद रखिएगा पश्चिमी सतपुड़ा। जो पूर्वी सतपुड़ा है, जो पूर्वी सतपुड़ा है, ये पूर्वी सतपुड़ा है, इसे कहते हैं मेकल पर्वत। इसे क्या कहते हैं? मेकल पर्वत। तो याद रखिएगा इसे कहते हैं मेकल पर्वत क्षेत्र। ये वाला जो भाग है मध्य सतपुड़ा, इसे कहते हैं महादेव पर्वत। इसे क्या कहते हैं? महादेव पर्वत। मध्य सतपुड़ा को क्या कहते हैं? महादेव पर्वत, महादेव पर्वत कहा जाता है। और ये वाला जो भाग है पश्चिमी, पश्चिमी सतपुड़ा, इस पश्चिमी सतपुड़ा वाले भाग को कहते हैं राजपिपला की पहाड़ी। कौन सी पहाड़ी? राजपिपला की पहाड़ी। तो इसे कहते हैं राजपिपला की पहाड़ी। इसी राजपिपला की पहाड़ी को कहते हैं बड़वानी की पहाड़ी। क्या कहा जाता है? बड़वानी की पहाड़ी। तो बड़वानी की पहाड़ी, तो राजपिपला की पहाड़ी कहा जाता है, इसी को कहा जाता है बड़वानी की पहाड़ी। क्या कहा जाता है? बड़वानी की पहाड़ी। और याद रखिएगा अभी जो 25 जुलाई 2021 को पीएससी के प्री पेपर में आया वो कौन सी थी? मध्य प्रदेश में अखरानी की पहाड़ियां किस नदी घाटी क्षेत्र में आती है? तो याद रखिएगा यहीं पर प्रश्न आता है, अखरानी की पहाड़ियां कौन सी आती है? अखरानी की पहाड़ियां, अखरानी की पहाड़ियां कौन सी आती है? अखरानी की पहाड़ियां, अखरानी की पहाड़ियां ये कौन से क्षेत्र में मिलेगी? बड़वानी क्षेत्र में मिलेगी।
यहीं पर बड़वानी के ऊपर ही यहाँ पर धार जिला है, धार जिला, ये धार जिले के पास यहाँ पर बड़वानी देखेंगे आप, इधर धार जिले के पास में इधर बड़वानी सॉरी इधर धर्मपुरी मिलेगा, धर्मपुरी मिलेगा। इसी बड़वानी के पास में आप ये अलीराजपुर की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर सोंडवा तहसील में आपको नर्मदा प्लस हथनी नदी का संगम दिखेगा। इसी इसी बड़वानी में एक नदी और बहती है। जब मैंने नदियों की चर्चा की तो मुझे यहाँ एक और नदी लिखनी चाहिए थी, नर्मदा प्लस गोई नदी, नर्मदा प्लस गोई नदी, एक और नदी है गोई नदी, ठीक है ना। तो गोई नदी पर बड़वानी जिले में गोई परियोजना बनी हुई है, इसे ही शहीद भीमा नायक परियोजना या भारत सरकार परियोजना कहते हैं, भारत सरकार परियोजना कहते हैं, ठीक है ना। यहां पर लिखा आप लोगों ने। अमित भाई, अंकित भाई अगर 78 नंबर है ओबीसी में तो बहुत अच्छे नंबर है। धीरज भाई के रनिंग शुरू करें क्या? बिल्कुल करो। अगर आज के पेपर के कोई भी बच्चा पूछ रहा है कि आज के पेपर के नंबर है, ये आज के पेपर के नंबर है, तो बिल्कुल करो, क्योंकि आज के पेपर में नंबर ही बहुत कम आए, आज के पेपर में नंबर ही कम आए, ठीक है ना। चलिएगा आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये देखिएगा तो महाराष्ट्र वाला ये क्षेत्र होगा, ये वाला क्षेत्र हो गया, ये वाला क्षेत्र हो गया। तो राजपिपला की पहाड़ी यहाँ पर आती है, अखरानी की पहाड़ी आती है, ठीक है ना। यहाँ पर बावन गजा एक स्थल आता है, तो याद रखिएगा चूलगिरी पर्वत आता है। कौन सा आता है? चूलगिरी, ठीक है ना। तो याद रखिएगा चूलगिरी की पहाड़ियां, चूलगिरी की पहाड़ियां मध्य प्रदेश में कहां पर है? तो चूलगिरी की पहाड़ियां, तो याद रखिएगा चूलगिरी की पहाड़ी कहां पर मिलेगी? तो चूलगिरी की पहाड़ी मिलेगी बड़वानी में, क्योंकि इसी चूलगिरी की पहाड़ी पर मिलेगा आप लोगों को बावन गजा। क्या मिलेगा राजा भैया? बावन गजा। तो चूलगिरी की पहाड़ी कहां पर मिलेगी? बावन गजा, ये आपको बड़वानी में मिलेगा। अभी डिटेल में पढ़ाना बाकी है, केवल ऊपर ऊपर समझ लो, ठीक है ना, केवल ऊपर ऊपर समझ लो। यहां तक क्लियर हुआ आप लोगों को? ये बड़वानी की पहाड़ियां जो इनकी खासियत याद रखिएगा, याद रखिएगा, औषधीय पौधों के लिए प्रसिद्ध है। औषधीय, औषधीय याद रखिएगा, औषधि बनती है, औषधीय, औषधीय पौधों के लिए, औषधीय पौधों के लिए प्रसिद्ध, औषधीय पौधों के लिए प्रसिद्ध है। कौन सी? बड़वानी की पहाड़ियां औषधीय पौधों के लिए प्रसिद्ध है, औषधीय पौधों के लिए प्रसिद्ध है। अब आप देखेंगे तो एक तो हो गया आप सभी लोगों का सतपुड़ा, एक तो हो गया कौन सा? सतपुड़ा, और एक हो गया, एक हो गया आपका सतपुड़ा, और एक हो गया आपका विंध्याचल। एक हो गया सतपुड़ा और एक हो गया विंध्याचल। तो याद रखिएगा बड़वानी कहां पर आ गया? सतपुड़ा और विंध्याचल के मध्य में। अगर पर्वत श्रेणी की बात करो तो बड़वानी के दक्षिण में सतपुड़ा मिलेगा और ऊपर में विंध्याचल मिलेगा। तो ये पर्वत श्रेणी कौन सी हो गई? ये पर्वत श्रेणी होगी विंध्याचल। ये पर्वत श्रेणी कौन सी होगी? विंध्याचल। कौन सी होगी राजा भैया? ये पर्वत श्रेणी हो गई विंध्याचल। कौन सी पर्वत श्रेणी हो गई? विंध्याचल, ठीक है ना। और ये पर्वत श्रेणी कौन सी होगी? सतपुड़ा। तो सतपुड़ा और विंध्याचल के मध्य में, तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश के बड़वानी जिले की स्थिति याद रखिएगा, स्थिति क्या है, तो भौगोलिक स्थिति क्या कहती है, तो बड़वानी जिला कैसी स्थिति में है, तो मैं आपको सब बता देता हूं। बड़वानी जिले की भौगोलिक स्थिति कहती है, बड़वानी जिले की भौगोलिक स्थिति कहती है कि ये विंध्याचल, कौन सी पर्वत श्रेणी, विंध्याचल, विंध्याचल और सतपुड़ा के मध्य में है, विंध्याचल और सतपुड़ा के मध्य में है, विंध्याचल और सतपुड़ा इन दोनों के मध्य में कौन सा जिला बना हुआ है, तो याद रखिएगा बड़वानी। तो बड़वानी विंध्याचल और सतपुड़ा दोनों के मध्य में है, बड़वानी विंध्याचल और सतपुड़ा दोनों के मध्य में है। एक तो चीज ये हो गई। दूसरी चीज याद रखिएगा, इसे कौन सा क्षेत्र कहा जाता है, तो ये क्षेत्र कौन सा होता है, बड़वानी क्षेत्र कौन सा होता है, तो याद रखिएगा इसे निमाड़ कहा जाता है। क्या कहा जाता है, निमाड़ कहा जाता है। वो भी कौन सा निमाड़ कहा जाता है, तो याद रखिएगा इसे पश्चिमी निमाड़ कहा जाता है। कौन सा निमाड़ कहा जाता है, पश्चिमी निमाड़ कहा जाता है। कौन सा निमाड़ कहा जाता है, पश्चिमी निमाड़ कहा जाता है। अगर आपसे पूछा जाएगा यहाँ पर जनजाति सबसे ज्यादा कौन सी मिलती है, जनजाति आदिवासी वर्ग, तो याद रखिएगा भील भिलाला। यहाँ पर सबसे ज्यादा क्या मिलेंगे, भील भिलाला। तो यहाँ पर सबसे ज्यादा आदिवासी वर्ग मिलेगा, भील भिलाला जनजाति सबसे ज्यादा मिल जाएगी आपको बड़वानी जिले में। कहां पर मिल जाएगी, बड़वानी जिले में, ठीक है ना। भील भिलाला क्षेत्र यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। अच्छा, इधर मैं एक चीज और बताना भूल गया था आप लोगों को, विधानसभा के अलावा मैं आपको बताता हूं, माननीय सांसद, राज्यसभा सांसद याद रखिएगा, माननीय राज्यसभा सांसद याद रखिएगा सुमेर सिंह सोलंकी जी, ठीक है ना, याद रखिएगा सुमेर सिंह सोलंकी, इनका नाम बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है उधर उस क्षेत्र में, सुमेर सिंह सोलंकी, ठीक है ना। तो याद रखिएगा राज्यसभा में कभी भी जातिगत आरक्षण नहीं होता है, ठीक है ना। बीजेपी से है और राज्यसभा सांसद है, ठीक है ना, बीजेपी से है सुमेर सिंह सोलंकी जी और राज्यसभा सांसद है, राज्यसभा सांसद है। अभी बड़वानी में ट्रेन को लेकर राज्यसभा सांसद है, बड़वानी जिले में भी रेल चलाई जाए इसको लेकर माननीय राज्यसभा सांसद जी ने मोदी जी से गुहार लगाई है, वहां पर अपील की है, ठीक है ना। तो याद रखिएगा। एक और चीज याद रखिएगा, सुमेर सिंह सोलंकी बीजेपी से राज्यसभा सांसद है, ये आपको बता दूं, बहुत अच्छा काम करते हैं और बहुत अच्छे व्यक्ति हैं और खुद खेती बाड़ी किए हुए हैं, आज भी बढ़िया से खेत में जाकर हल चलाने के इनके कई सारे तस्वीर भी मैंने देखी है। लोगों के बीच में जाते हैं, भील जनजाति समुदाय वर्ग से आते हैं, भील भिलाला वर्ग से आते हैं और भील जनजाति के लोगों के बीच में जाते हैं, अपने बड़े बुजुर्गों का सम्मान रखते हैं, उनके छोटे मोटे कार्यक्रम में शरीक होते हैं, उनको माला पहनाते हैं, भील जनजाति को जागरूक करने के लिए उद्बोधन भी देते हैं, समाज सेवा के लिए काम भी करते हैं, अपने क्षेत्र के लिए भी काम करते हैं। सुमेर सिंह सोलंकी जी राज्यसभा सांसद है, ठीक है ना। तैयारी करना चाहिए राहुल भाई, एसटी कैटेगरी से छाछठ नंबर, बस इतना कमेंट करो भैया।
पैंतीस स्कोर है एसटी में, एसटी पुरुष में, वो भी कुछ हो सकता है क्या? उन्नीस तारीख का पेपर था तीसरी शिफ्ट का, पैंतीस नंबर है। शिव सोलंकी तीन से चार बार मत बोलना, अगर तुमने तीन से चार बार बोल दिया, तीन बार अगर तुमने पैंतीस पैंतीस कमेंट कर दिया तो पूरे सौ नंबर हो जाएंगे तुम्हारे। पैंतीस नंबर में कुछ नहीं होगा मेरे लाल, पैंतीस नंबर में परेशान नहीं होना, ठीक है ना। तो पैंतीस नंबर में परेशान नहीं होना मेरे भैया, ओके ठीक है, हो गया। अब देखिएगा यहां पर जहां की जो लोकसभा लगती है, याद रखिएगा लोकसभा क्षेत्र, यहाँ का लोकसभा क्षेत्र में बता दूं, यहाँ का लोकसभा क्षेत्र कौन सा लगता है, तो याद रखिएगा लोकसभा क्षेत्र लगता है खरगोन लोकसभा। कौन सी लगती है? खरगोन लोकसभा। यहाँ की लोकसभा है खरगोन लोकसभा। और खरगोन लोकसभा याद रखिएगा, खरगोन लोकसभा एसटी के लिए रिजर्व है, खरगोन लोकसभा एसटी रिजर्व है। मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में छह लोकसभा सीट, छह सांसद एसटी कैटेगरी से बनेंगे। सर सुमेर सिंह जी भी नहीं, वो राज्यसभा सांसद और राज्यसभा में रिजर्वेशन नहीं होता है। राज्यसभा ग्यारह सीट है, ग्यारह सीटों में कोई रिजर्वेशन नहीं। लोकसभा में उनतीस सीट है, उनतीस में से दस पर रिजर्वेशन, छह पर एसटी, चार पर एससी, तो ये एसटी के लिए रिजर्व है। गजेंद्र पही पटेल, गजेंद्र पटेल, ठीक है ना, याद रखेंगे गजेंद्र सिंह पटेल यहाँ पर याद रखें, गज्जू भैया, ठीक है ना, गजेंद्र पटेल यहाँ पर लोकसभा सांसद गजेंद्र पटेल। और आप जानते ही है कि मध्य प्रदेश में सारी लोकसभा जो है एक को छोड़ दे तो सारी बीजेपी की है, और जो कांग्रेस की है वो भी कमलनाथ जी के बेटे नकुलनाथ की है। यहां तक क्लियर हो आप लोगों को, ठीक है ना, ठीक है, आगे बढ़िएगा और बढ़े, देखिएगा यहां पर नदियों में जैसे कि देव नदी, कौन सी नदी है? देव नदी, देव नदी, एक देव नदी भी है, ठीक है ना, एक बेनी नदी भी है, बेनी, बेनी नदी भी है, देव नदी, बेनी नदी। पर जो सबसे खास नदी है वो दो है, नर्मदा प्लस गोई, नर्मदा और गोई, ठीक है। चलिएगा आगे आइएगा, आगे आइएगा, ये सब चीज लिखा आप लोगों ने भैया। नेक्स्ट पर चलिएगा, नेक्स्ट पर चलिएगा, ये वाला क्षेत्र हो गया भील जनजाति, भील भिलाला वाला क्षेत्र है यहाँ पर, ठीक है ना। आपसे पूछा जाएगा भाषा, तो भाषा तो भैया इनकी हिंदी है, भाषा तो इनकी हिंदी है। बोली, बोली, बोली याद रखिएगा भीली, भीली प्लस निमाड़ी, भीली प्लस निमाड़ी, भील जनजाति ज्यादा है ना, याद रखिएगा। हिंदी प्लस मराठी, याद रखिएगा मराठी, याद रखिए ना दक्षिणी भाग में, कौन से भाग में? दक्षिणी भाग में, दक्षिणी भाग में। चूंकि महाराष्ट्र आ गया तो महाराष्ट्र से मिलता जुलता है, तो महाराष्ट्र आ गया तो इधर मराठी भाषा भी आ जाती है, हिंदी भाषा भी आ जाती है, भीली और निमाड़ी इनकी बोली आ जाती है, भीली और निमाड़ी इनकी बोली हो जाती है।
ठीक है ना। अरे वो देव देव देखो, देव कहां लिखा, देव, ये ले देव, ठीक है, देव नदी। Okay okay, thank you so much, thank you. चलिएगा, हो गया भैया राजा, इसका स्क्रीनशॉट लो जल्दी से, ये आपके काम की चीज है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। क्षेत्र कौन सा आता है, निमाड़ आता है, ठीक है ना। चलिएगा, अब देखिएगा बड़वानी जिले के बारे में और कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट देखें। देखिएगा, जिला है बड़वानी, कौन सा जिला है भैया? तो जिला है बड़वानी, जिला बड़वानी है। जिला कौन सा मेरे भाई? बड़वानी है। बड़वानी जिले के संदर्भ में महत्वपूर्ण चीजें दो चार देखिएगा, महत्वपूर्ण दो चार चीजें देखिएगा। बड़वानी जिले के संदर्भ में दो चार महत्वपूर्ण चीजें देखिएगा। सबसे पहले तो यहाँ की वर्षा देखिएगा, वर्षा कितनी होती है, वर्षा, ठीक है ना, वर्षा कितनी होती है तो याद रखिएगा वर्षा कितनी होती है तो यहाँ पर होती है 100 से 110 सेंटीमीटर, 100 से 110 सेंटीमीटर। यहाँ तक क्लियर हुआ, 100 से 110 सेंटीमीटर मतलब कह सकता हूँ औसत वर्षा, एवरेज होती है औसत वर्षा, ठीक है ना। यहाँ पर आप लोगों से पूछा जाए जलवायु, तो यहाँ की जलवायु कैसी है, तो याद रखिएगा मेरे भाई यहाँ की जलवायु कैसी है, तो भैया बेहतरीन गर्मी पड़े रे दादा, ओ पगलाई जाए सगला का सगला दादा, बहुत खतरनाक होता है इधर। तो जलवायु याद रखिएगा, अधिक गर्मी, अधिक गर्मी, अधिक गर्मी, अधिक गर्मी, सामान्य ठंड। ठंड बहुत ज्यादा नहीं होती है, गर्मी बहुत ज्यादा होती है, गर्मी बहुत ज्यादा होती है भैया। औसतन 45 डिग्री सेल्सियस यहाँ का तापमान बना रहता है। मतलब ये है कि मध्य प्रदेश में बड़वानी जिला जो है इसका टेम्परेचर अच्छा खासा है राजा भैया, बड़वानी जिले का टेम्परेचर अच्छा खासा, अधिक गर्मी सामान्य ठंड होती है, ठीक है ना। आपसे पूछा जाएगा मिट्टी कैसी पाई जाती है, तो मिट्टी कैसी पाई जाती है, तो यहाँ पर पाई जाती है हल्की काली मिट्टी। कैसी पाई जाती है? हल्की काली मिट्टी, हल्की काली मिट्टी। कैसी मिट्टी पाई जाती है? हल्की काली मिट्टी पाई जाती है, हल्की काली मिट्टी पाई जाती है। आप लोगों से पूछा जाएगा कि इस क्षेत्र की फसल कौन कौन सी है, तो देखिएगा मेरे राजा, इस क्षेत्र की फसल में सबसे पहले तो याद रखिएगा यहाँ पर मूंगफली अच्छी उगाई जाती है, तो मूंगफली वाला क्षेत्र है तो मूंगफली होता है। दूसरा पश्चिमी निमाड़ है, तो यहाँ कपास उगाया जाता है, कपास का क्षेत्र है, कपास का क्षेत्र है। मिर्ची अरुकाई, ध्यान से सुनिएगा भैया, मिरी, मिरी, कपास अरु सेंगलाई, ठीक है ना, इधर क्षेत्र है। गेहूं का क्षेत्र है भैया, गेहूं भी उगाया जाता है, गेहूं का भी अच्छा खासा उत्पादन किया जाता है, ठीक है ना। अब एक और चीज देखिएगा, एक और चीज देखिएगा मेरे राजा भाई, एक चीज समझाता हूं, कृपया करके ध्यान से सुनिएगा। बड़वानी जिला कपास के मामले में बड़ा संपूर्ण राज्य जिला रहा है। बड़वानी जिले की तहसील, तहसील का नाम है सेंधवा। सेंधवा में मध्य प्रदेश के सबसे बड़े बड़े कपास झीन बोलते हैं जिन्हें कारखाने रहे हैं, कपास के सबसे बड़े बड़े कारखाने रहे हैं।
कहां की बात कर रहा हूं मैं? सेंधवा की बात कर रहा हूं। सेंधवा में मैं कह रहा हूं महाराष्ट्र के, इधर से देखिएगा, इधर से महाराष्ट्र के लोग पहुंच जाते थे, इधर से मध्य प्रदेश के लोग आ जाते थे, इधर से निमाड़ के लोग आ जाते हैं, इधर से महाराष्ट्र के लोग आ जाते हैं। और ये पूरा क्षेत्र, ये पूरा बेल्ट, ये वाला जो बेल्ट दिख रहा है ना आपको, ये वाला बेल्ट, कोई अगर निमाड़ का उधर का है तो बहुत अच्छे से जानता होगा। ये वाला जो बेल्ट है, ये बड़वानी, ये बड़वानी में ये सेंधवा क्षेत्र, सेंधवा में ये खरगोन का कपास, अलीराजपुर का कपास, धार का कपास, खंडवा का कपास, बुरहानपुर का कपास, और ये इधर से महाराष्ट्र का कपास, इधर से गुजरात का कपास, ये कपास की ढेरी लग जाती है यहाँ पर। बड़वानी में बहुत बड़े बड़ी झीन, बहुत बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां हो करती थी, ठीक है ना। पर अब अब वैसी बात नहीं है, ठीक है ना, अब वैसी बात नहीं। कपास का उत्पादन कम हुआ है, कपास का उत्पादन कम होने के कारण में, कपास का उत्पादन कम होने के कारण में सेंधवा, वरना सेंधवा का नाम मैं आज नहीं बता रहा हूं, हम तो सेंधवा से बहुत दूर के रहने वाले हैं, सैकड़ों किलोमीटर दूर के रहने, पर सेंधवा का नाम हमें बचपन से याद है। मतलब 200 किलोमीटर से भी ज्यादा दूर के हैं हम बड़वानी सेंधवा से, पर हमने बचपन से सुन रखा है कि कपास, क्योंकि सब कपास की खेती हमारे साइड भी होती थी, तो कपास बोले सेंधवा की मंडी, सेंधवा का झीन, सेंधवा के सेठ, सेंधवा के साहूकार, अलग ही मामला था भैया, ठीक है ना, ठीक है ना। इधर देखिएगा, यहां तक लिखा आप लोगों ने, तो मूंगफली, कपास, मिर्च, गेहूं। यहां पर आप याद रखेंगे, मूंगफली की अगर मैं बात करूं तो मूंगफली के संबंध में हो गया, लाल मिर्च होता है भैया, लाल मिर्च बहुत अच्छे से उत्पादन की जाती है, ठीक है ना। अब देखिएगा यहां पर एक और चीज है, चावल अनुसंधान केंद्र कहां पर है? चावल अनुसंधान केंद्र, राइस रिसर्च सेंटर, चावल अनुसंधान केंद्र, चावल अनुसंधान केंद्र कहां पर है? तो राजा भैया चावल अनुसंधान केंद्र कहां पर मिलेंगे आपको? तो चावल अनुसंधान केंद्र मिलेगा आप लोगों को बड़वानी में। कहां पर मिलेगा भैया? बड़वानी में। चावल अनुसंधान केंद्र कहां पर मिलेगा? बड़वानी में मिलेगा, ठीक है ना। याद रखिएगा, लाल मिर्च का, कौन सी मिर्च का? लाल मिर्च का उत्पादन, लाल मिर्च का, लाल मिर्च का उत्पादन, लाल मिर्च का सर्वाधिक उत्पादन, या कह सकता हूं लाल मिर्च का उत्पादन। तो लोग कहते हैं ना भैया निमाड़ तरफ जाओ तो भैया लाल मिर्ची लेकर आना, लाल मिर्च का उत्पादन, या कह सकता हूं सीधी सी बात है, मिर्ची सीधी लाल नहीं लगती है, लगती हरी ही है। कोई अगर बीच में दो सेकंड के बाद में अपना विचार प्रकट करे, इससे पहले कह दूं लगती हरी है, पर हरी मिर्ची तोड़ के बेच देना एक इस तरह का व्यापार। पर मिर्ची को तोड़कर सुखाकर उसे लाल मिर्ची बनाना, फिर उसको पाउडर बनाकर या पीसी हुई मिर्ची को अलग से बेचना, तो वो लाल मिर्ची का व्यापार हो गया एक तरह से। किस तरह का व्यापार हो गया? लाल मिर्ची का व्यापार हो गया, ठीक है ना भाई राजा, लाल मिर्ची का व्यापार हो गया। तो लाल मिर्ची भी अच्छी खासी यहां पर हो जाती है। चावल अनुसंधान केंद्र भी है, ठीक है ना। देखिएगा यहां से हो गया कपास की मैं बात करता हूं। सेंधवा में, सेंधवा में, सेंधवा में प्रमुख, सेंधवा में प्रमुख, सेंधवा में प्रमुख कॉटन, कॉटन की बात कर रहा हूं, कॉटन फैक्ट्री है, कॉटन फैक्ट्री है सेंधवा में प्रमुख कॉटन फैक्ट्री है। क्या है? कॉटन फैक्ट्री है। एक और चीज बताता हूं, याद रखिएगा, बड़वानी में, बड़वानी जिले में, बड़वानी जिले में, बड़वानी जिले में, बड़वानी जिले में घटवा शुगर मिल, कौन सी शुगर मिल है बड़वानी जिले में? Ghatwa sugar mill, Ghatwa sugar mill, याद रखिएगा बड़वानी जिले में घटवा शुगर मिल, इसका नाम बदल कर रख दिया गया। अब अब इसका नाम बदल कर क्या रख दिया? घटवा शुगर मिल का नाम अब बदल कर क्या रख दिया गया है? बड़वानी जिले में घटवा शुगर मिल, अब इसका नाम रख दिया गया है मेकल सुता। क्या नाम रख दिया गया है? मेकल सुता, इसका नाम रख दिया गया है मेकल सुता मिल। कौन सी मिल? मेकल सुता मिल तो है। तो कौन सी शुगर मिल है याद रखिएगा, घटवा शुगर मिल कौन से जिले में मिलेगी? बड़वानी जिले के अंतर्गत मिल जाएगी। कौन से जिले में मिल जाएगी? बड़वानी जिले के अंतर्गत मिल जाएगी। यहां तक लिखा आप लोगों ने, ठीक है। आगे बढ़े भैया, आगे बढ़े मेरे राजा, ठीक है ना। याद रखिएगा एक हो गया यहां पर, ठीक है ना, बड़वानी हो गया, मिट्टी हो गया, फसल हो गया, जलवायु हो गया, वर्षा हो गया, ठीक है ना, जनजाति यहाँ के बारे में हो गई, यहाँ की बोली हो गई, भाषा हो गई, ठीक है ना। याद रखिएगा स्वतंत्रता से पूर्व, स्वतंत्रता से पूर्व, स्वतंत्रता से पूर्व, ठीक है ना, स्वतंत्रता से पूर्व बड़वानी, बड़वानी स्वतंत्रता से पूर्व बड़वानी एक रियासत थी। स्वतंत्रता से पूर्व बड़वानी एक रियासत थी, एक रियासत थी, एक रियासत थी जहां, एक रियासत थी जहां राणा वंश का शासन था, राणा वंश का, राणा वंश का शासन था, राणा वंश का शासन था। याद रखिएगा जहां राणा वंश का शासन था। लिखा आप लोगों ने, राणा वंश का शासन था। बहुत काम के चीज है, ठीक है ना। बिल्कुल सेंधवा मंडी एक समय में एशिया की टॉप मंडी हुआ करती थी, नो डाउट, ठीक है ना, ठीक है ना। चलिएगा भाई साहब, आप सभी लोग लाइक नहीं कर रहे हैं, एक बच्चे ने कह ही दिया है, ठीक है ना, एक बच्चे ने कह ही दिया कि भैया लाइक कर दो भैया जल्दी से, ठीक है। आगे बढ़ जाए भैया। <clears throat> ठीक है ना, बहुत बढ़िया। ठीकरी तहसील में आती है शुगर मिल, बिल्कुल भैया ठीकरी तहसील में शुगर मिल आती है, ठीक है ना। अब देखिएगा यहां पर आता है गोला मठ, एक आता है बड़वानी पैलेस, बड़वानी याद रखिएगा एक जगह आती है, देखिएगा बड़वानी विला के नाम से भी जाना जाता है, बड़वानी का, बड़वानी का विलास पैलेस, बड़वानी का विलास पैलेस, बड़वानी का विलास पैलेस, बड़वानी का कौन सा पैलेस है राजा भैया? बड़वानी का विलास पैलेस, बड़वानी का विलास पैलेस, बड़वानी का विलास पैलेस। याद रखिएगा महाराजा, महाराजा रणजीत सिंह ने, महाराजा रणजीत सिंह ने बड़वानी का विलास पैलेस महाराजा रणजीत सिंह ने, महाराजा रणजीत सिंह ने, याद रखिएगा महाराजा रणजीत सिंह ने क्यों, क्यों करवाया था? याद रखिएगा रणजीत सिंह ने दिवंगत बेटे की, दिवंगत, दिवंगत बेटे की, दिवंगत बेटे की स्मृति में बनवाया था, बेटे की, दिवंगत बेटे की स्मृति में, स्मृति में बनवाया था, स्मृति में बनवाया था, स्मृति में बनवाया था, स्मृति में बनवाया था, ठीक है ना, याद रखिएगा। अब आपके कई सारे सवाल होंगे जैसे गोला मठ ये वगैरह, मैं आपको बता देता हूं, ठीक है ना। राम राम पहुंच गए भैया आप सभी लोगों का, ठीक है ना, ठीक है ना, याद रखिएगा। और याद रखिएगा इसे क्या कहा जाता है? गोला। क्या कहा जाता है? प्रसिद्ध नाम, प्रसिद्ध नाम याद रखिएगा, प्रसिद्ध स्थल, प्रसिद्ध स्थल जो है उसको क्या कहा जाता है? गोला। क्या कहा जाता है? गोला तीर्थ। क्या कहा जाता है? गोला तीर्थ, गोला तीर्थ के नाम से जाना जाता है। किसके नाम जाना था? गोला तीर्थ। अब सुनिएगा, बड़वानी जिले में बावन गजा जैन तीर्थ स्थल, बड़वानी जिले में नागलवाड़ी जिसमें परसों खतरनाक मेला लगेगा शिवरा, अभी आप देखेंगे नागपंचमी का नागलवाड़ी, आहा क्या प्राकृतिक दृश्य है। टेकरी ऊंची पहाड़ी पर विंध्याचल के सतपुड़ा, सॉरी सतपुड़ा के पश्चिमी भाग पर, राचीपिला की पहाड़ी पर टेकरी के ऊपर नांगलवाड़ी तीर्थ स्थल, नाग बाबा का भिलट देव, अभी नागलवाड़ी का मेला लगेगा भाई साहब नागपंचमी का, वो बड़वानी में आता है। चूलगिरी का बावन गजा बड़वानी में आता है। आप देखेंगे यहां पर एक मेला भी लगता है, ठीक है ना, तो वो मेले के बारे में पढ़ाएंगे हम। मेणी माता का मेला भी लगता है, खांडेराव का मेला भी लगता है, उस मेले के बारे में चर्चा करेंगे हम। बड़वानी जिले में जंगल जो क्षेत्र है 2021 की वन रिपोर्ट में क्या उसका खास विशेष आया? यहाँ के प्रमुख क्रांतिकारी शहीद भीमा नायक साहब की बात करेंगे, शहीद खाज्या नायक साहब की बात करेंगे, भील जनजाति की बात करेंगे, धाबा बावड़ी की बात करेंगे, धाबा बावड़ी में लड़े गए युद्धों की चर्चा करेंगे। यहां पर इंद्रजीत, जिसका नाम सुना होगा आपने, मेघनाथ, तो यहां पर कथा आती है कि कुंभकर्ण और मेघनाथ को मोक्ष कहां प्राप्त हुआ था। लोगों का दिमाग महाभारत रामायण रामायण की तरफ जाता है, जबकि वो जैन धर्म से संबंधित है, ठीक है ना, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम कब पढ़ेंगे? कल, ठीक है ना।
ठीक है ना, बिल्कुल भैया, पांच सेमल में गन्ने भी लगाते हैं और पांच सेमल में मील भी है। बहुत बढ़िया भैया। बड़वानी का नाम बड़वानी कैसे पड़ा वो भी मैं कल बताऊंगा, कृपया करके कल आठ बजे आना ना भूले। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। साइड में होता हूं, कभी भी आप स्क्रीनशॉट लें, कभी भी आप लिख सकते हैं। इतनी देर जो मैं तीन पांच सेकंड बाहर खड़ा हूं, ठीक है ना। बहुत बहुत धन्यवाद भैया। कल फिर आएंगे आठ बजे। जो चीज आपकी रह गई है पढ़ने को वो सारी चीज आपको कल मिलेगी, ठीक है ना। ठीक है, चलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को प्रणाम, आप सभी के माता पिता को प्रणाम। शुभ रात्रि, शुभ रात्रि, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।